नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारी जो चर्चा होने वाली है, आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं, ज्यादातर शिक्षक इस विषय पर बात ही नहीं करना चाहते। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि इस बात को आपके दिमाग में बिठाना थोड़ा मुश्किल है, या आप ये समझ सकते हैं कि ज़्यादातर टीचर्स को इतने गंभीर विषय पर चर्चा करना पसंद ही नहीं आता। तो आज मैं जो आपको लोगों को पढ़ाना चाहता हूं या आज मैं आप लोगों से जो चर्चा कर रहा हूं वो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप बिल्कुल सारा काम छोड़कर ध्यान से पेन कॉपी उठाकर बैठें, अपना दिमाग खुला रखें, सोचने का प्रयास करें, कल्पना करें जो मैं आपको करवाना चाहता हूं। क्या है हमारी चर्चा का जो है मूल कारण। कक्षा बारहवीं के लिए भौतिकी विषय पर तो मैं आप लोगों के साथ हूं और हम कर रहे हैं एग्जाम सीरीज में 2023 के exam ki taiyari. अगर आप YouTube में ये चीज़ें देख रहे हैं तो बस ये इकलौता वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और पूछें कि क्या दूसरे शिक्षकों ने आपको ये बातें पढ़ाई। और दूसरी बात क्या है कि हमारे एप्लीकेशन पे मिशन 2023 यानी कि ये एग्ज़ाम सीरीज़ का जो है हमारा ये सारा कंटेंट आपको वहाँ पर भी मिलेगा। तो आप अगर हमारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो आपको एडिशनल फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि माइंड मैप, जैसे कि शॉर्ट नोट्स, जैसे कि वन टू वन मेंटरशिप और इसके साथ साथ करियर गाइडेंस भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग जो चर्चा कर रहे थे वो जो है देखते चलते हैं। हम लोगों ने अलग-अलग पदार्थों के बारे में देखा, हम लोगों ने देखा कि उसके पदार्थों के गुणधर्मों को जो है, उन गुणधर्मों को सीखने के लिए हमें किन किन बातों पर ध्यान रखना पड़ता है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद में हम लोगों ने यहाँ बातें करना चालू की थी। हम चुंबक की परमाणविक व्याख्या के बारे में बात करेंगे। हम ये देखेंगे कि एक परमाणु के तौर पर एक चुंबक जो है कैसे किस भांति व्यवहार कर सकता है। क्या हम हाइड्रोजन एटम को, जो कि <coughs> विश्व का सबसे छोटा स्टेबल कण है, उसके बारे में जो है हम कोई व्याख्या कर सकते हैं क्या? देखिए हाइड्रोजन के पास में क्या क्या है भैया। हाइड्रोजन के पास में एक इलेक्ट्रॉन है और एक प्रोटॉन है। अब जो है प्रोटॉन तो जो है यहाँ केंद्र पे आके बैठ गया है, इसको तो कुछ करना नहीं है। इलेक्ट्रॉन लगातार चक्कर चलाया जा रहा है, चक्कर काटे जा रहा है। और जब हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन, हमको पता है कि विद्युत धारा की दिशा जो है हमेशा इलेक्ट्रॉन प्रवाह की दिशा के विपरीत होती है। तो अगर इलेक्ट्रॉन इस तरफ घूम रहा है तो हम लोग मान लेंगे कि इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में विद्युत धारा का प्रवाह ऐसे हो रहा है। अब आप जो है कल्पना फिर से करें, वो कल्पना क्या है? वो कल्पना ये है कि यदि यहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है तो हम बायोसेवर्ट का नियम लगाकर क्या इसकी जो है इसकी गणना कर सकते हैं? तो उत्तर आएगा बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होने वाला है सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन के कारण भी, और यही तो संसार का सच है। तो जब हम यहाँ देखेंगे तो हम अपने दाएं हाथ का उपयोग करेंगे, हम विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा में अंगूठा रखेंगे और हमें यहाँ पर दिखाई देगा कि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है जो कि अंदर की ओर जा रहा है। अब हम जो है परमाणु के तौर पर जो है चुंबकीय द्विध्रुव की व्याख्या कर देते हैं। यहाँ पर चुम विद्युत धारा का प्रवाह जो है इस तरीके से हो रहा है। हम लोगों ने जैसे यहाँ अंगूठा लगाया तो हमें ऊपर से नीचे की ओर चुंबकीय क्षेत्र दिखाई देता है। मतलब <coughs> आप ऊपर से देखेंगे तो आपको अपने से दूर जाता हुआ और नीचे से देखेंगे तो आपको अपनी ओर आता हुआ चुंबकीय क्षेत्र की ये बल रेखा दिखाई देगी। मतलब एक इकलौता इलेक्ट्रॉन भी जब धारा उत्पन्न करके जो है एक हाइड्रोजन परमाणु के अंदर चुंबकीय क्षेत्र बनाएगा तो भी हमें द्विध्रुव पता चलेगा, हमें दक्षिण ध्रुव और उत्तरी ध्रुव दिखाई देंगे। तो हम जो है ये चीज देख चुके हैं, हमको ये समझ में आ गया। नहीं, ये उल्टा हो गया, इसको जो है ऐसा होना चाहिए कि ये उत्तरी ध्रुव से निकलता है और दक्षिणी ध्रुव की ओर जाता है, ठीक है। अब अब हमको जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो है और यहाँ पर जो है एक लूप नजर आएगा, मतलब हमको चुंबकीय क्षेत्र नजर आ गया एक इलेक्ट्रॉन के कारण भी। और चुंबकीय क्षेत्र हमेशा अब जो है ये एक चुंबक की भांति हाइड्रोजन का परमाणु व्यवहार करेगा और इसके आ, इसके पास में जो है दोनों ध्रुव उपलब्ध हैं, इसके पास में दक्षिणी ध्रुव भी और उत्तरी ध्रुव भी उपलब्ध है, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ देखा। <coughs> थोड़ी सी गणना कर ली जाए तो थोड़ी सी गणना करने के लिए आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर विद्युत धारा का मान कैसे निकालेंगे। भाई I बराबर Q बटा T, ये हम लोगों ने दूसरे ही अध्याय में पढ़ लिया था। अब Q के लिए जो है, क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है इसलिए जो है हम इसका जो है मान E रख देते हैं, ठीक है। अब समय, तो समय के लिए जो है हम क्या करेंगे भाई, इलेक्ट्रॉन जो है वो किसी परिधि में जो है घूम रहा होगा और उस परिधि की त्रिज्या होगी और ये त्रिज्या r है। तो यदि वो r त्रिज्या वाले जो है पथ में गमन कर रहा है तो कुल मिला के दूरी कितनी हो जाएगी भाई, वेग क्या होता है, वेग बराबर दूरी बटा समय। और यहाँ से जो है हम क्या कर सकते हैं, समय बराबर समय बराबर दूरी बटा वेग, और दूरी हो जाएगी टू पाई आर और वेग हो जाएगा v। तो इस तरीके से जब हम व्याख्या करेंगे तो हमको करंट मिल जाएगा, यानी कि धारा मिल जाएगी ई वी बटा टू पाई आर. अच्छा, ये v क्या है? ये है वेग। E क्या है? इलेक्ट्रॉन का आवेश। R क्या है? त्रिज्या। किसकी? उस इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या जो हाइड्रोजन के चारों ओर गति कर रहा है। यहाँ तक की बात समझ लेने के बाद में हम लोगों को जो है अगली बात क्या समझनी चाहिए, और वो है कि यदि जो है हम यहाँ पर क्षेत्रफल निकालना चाहें, किसका, यदि हम क्षेत्रफल निकालना चाहें इस वलय का, तो हमको जो है क्षेत्रफल कैसे मिलेगा? क्षेत्रफल मिलेगा ए बराबर पाई आर का वर्ग, ये क्षेत्रफल हो गया। अच्छा, अब हम जो है यहाँ जो है व्याख्या करेंगे चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की P बराबर पी एम बराबर एन आई ए। हमको तो पता है यहाँ पर एन क्या है, कुल मिला के इलेक्ट्रॉनों की संख्या या कुल आवेशों की संख्या, क्योंकि यहाँ पर एक ही इलेक्ट्रॉन है तो एन का मान तो हो गया एक। आई का मान हम लोगों ने निकाला, ये है ई वी बटा टू पाई आर, और क्षेत्रफल है यहाँ पर पाई आर का वर्ग। तो यहाँ से जो है जो चीज़ें कट सकती हैं वो हम काटने के बाद देखेंगे। ये आर के वर्ग को आर काट लिया, पाई को पाई काट लिया, और यहाँ पर हमको चुंबकीय बल आघूर्ण कितना मिला, चुंबकीय बल आघूर्ण मिला ई वी आर बटा दो। ये जो है हम लोगों ने देखा, ठीक है। अब हम जो है यहाँ पर किसकी बात करेंगे, हम यहाँ पर कोणीय संवेग की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? कोणीय संवेग की बात करेंगे। कोणीय संवेग क्या होता है भैया? कोणीय संवेग, कोणीय संवेग, तो कोणीय संवेग अगर याद ना हो तो पहले एक संवेग के बारे में बात कर लो। और संवेग क्या होता है? P बराबर एम वी द्रव्यमान गुणा P बराबर एम वी द्रव्यमान गुणा वेग बराबर संवेग। इसी तरीके से कोणीय संवेग क्या होगा? L बराबर आई ओमेगा। अच्छा, ये आई क्या है? ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यानी कि जड़त्व आघूर्ण है, और इसका मान होता है आई बराबर एम आर का वर्ग। और ओमेगा क्या होता है? ओमेगा है कोणीय वेग, और ओमेगा का मान होता है ओमेगा we बराबर ओमेगा आर, ये ऐसा होता है। तो आप जो है ओमेगा को जो है वी बटा आर लिख सकते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा वी बटा आर, और ये कट जाएगा और हमारे पास में L का मान यानी कि कोणीय संवेग का मान हो गया एम वी आर. तो यहाँ से जो है आपको कोणीय संवेग के बारे में भी पता चल गया। अब जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, अब हम लोग ये करेंगे कि हमको पता है म्यू बराबर म्यू बराबर आई ए, ठीक है। और यहाँ पर जो है हम क्या करेंगे कि म्यू बटा एल करने से हमको, म्यू बटा एल करने से हमको जो है एक नई राशि पता चलती है। तो आई ए का जो है मान हम लोगों ने क्या देखा है, देखिए आई ए का मान होता है ई वी आर बटा दो, तो यहाँ पर हो जाएगा, ये हो जाएगा ई वी आर बटा दो, और एल का मान अभी हम लोगों ने निकाला, ये होता है एम वी आर, तो गुणा एम वी आर. और यहाँ से जो है हमको क्या क्या पता चल रहा है, यहाँ से आर और आर कट गए, वी और we cut गए, और इसके बाद में जो है म्यू बटा एल इसका मान हो जाता है ई बटा दो एम। तो अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ म्यू बटा एल जो है हमको मिल गया ई बटा दो एम। अब जो है हमारे पास में जो है मैग्नेटिक मोमेंट के लिए क्या है, म्यू मैग्नेटिक मोमेंट के लिए हमारे पास राशि है म्यू एल, और म्यू एल में जो है हम क्या डालेंगे, म्यू का मान अभी अभी हम लोगों ने निकाला है, और कितना है ये म्यू, म्यू बटा, हाँ इसका मान जो हो जाता है ई, भाई म्यू का मान जो है हम लोगों ने ई बाई टू एम, तो यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा म्यू बराबर, म्यू बराबर ई बटा दो एम, ई बटा टू एम, और यहाँ हो जाएगा एल। अच्छा, अब ये एल के बारे में जो है हम क्या बोल सकते हैं, भाई बोर ने सबसे पहले हाइड्रोजन के चुंबकीय मतलब क्षेत्र की व्याख्या नील्स बोर ने की थी, और उनके हिसाब से जो है जब हम देखते हैं तो हमको पता है कि यहाँ पर एल का मान क्या होना चाहिए, एन एच बटा टू पाई होना चाहिए। मतलब जो है इनकी व्याख्या के अनुसार क्या है कि कोई भी आवेश जो है या कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने नाभिक के आसपास एक, आ, एक कक्षा में जो है ऐसी कक्षा में ही जो है गति करेगा जहां पर जो है उसकी ऊर्जा में कोई ह्रास ना हो, और ऐसी स्थिति में उसका जो है एंगुलर मोमेंटम यानी कि उसका कोणीय संवेग एन एच बटा टू पाई के बराबर में होना चाहिए। तो यहाँ से जो है हम लोगों ने ये जानकारी ली, और म्यू के बारे में अब हम क्या बोल सकते हैं, ई और एन एच और बटा टू एम बटा two pi, two pi into two M. यहाँ पे कौन कौन सी जानकारी क्या क्या है, ये इलेक्ट्रॉन का आवेश है, ये, ये जो कक्षक की संख्या है, ये एच जो है वो हाइजेनबर्ग का जो है कांस्टेंट है, टू पाई आप जानते हैं, और एम यानी कि ये द्रव्यमान है किसका, इलेक्ट्रॉन का। तो इस प्रकार से अब हम लोगों ने क्या व्याख्या की कि मैग्नेटिक मोमेंट डिफाइन करने के लिए हम जो है इस तरीके से ई एच बटा फोर पाई एम ई, और ये जो है हमें किसी भी पदार्थ के चुंबकीय गुण की व्याख्या करने के लिए सफिशिएंट संभव है। अब यहाँ तक की बात जब हम लोगों ने कर ही ली है तो अब जो है हम थोड़ा सा जो है आफबाउ के नियम के बारे में जो है बात करेंगे। हम लोगों ने आफबाउ के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में जो है थोड़ा बहुत का रसायन से सुना हुआ है और यहाँ पर जो है हम सर सर्वप्रथम व्याख्या करेंगे। हम लोगों ने हाइड्रोजन के बारे में देखा, अब हम एक बार हीलियम के बारे में देख लेते हैं और उससे जो है हमको बहुत कुछ इस बारे में जानकारी हो जाएगी। तो अब जो है हम क्या करते हैं, चलिए हम हाइड्रोजन के बारे में देखते हैं। हाइड्रोजन के पास में नाभिक में एक धनात्मक और आसपास घूमता हुआ एक इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक आवेश है। इसके बाद में जो है जब हम बात करेंगे हीलियम की, तो हीलियम के पास में दो धनात्मक आवेश केंद्र में और घूमते हुए दो इलेक्ट्रॉन हैं, एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से और दूसरे दूसरा इलेक्ट्रॉन इस तरीके से, लेकिन बराबर कक्षा में चल रहा होगा। मतलब ये है कि इनकी त्रिज्या एक जैसी है और इनकी दिशा विपरीत है। तो अब ये इलेक्ट्रॉन में से पहला इलेक्ट्रॉन जितना भी चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करेगा, उसके विपरीत दिशा में घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन उतना ही चुंबकीय प्रभाव विपरीत दिशा में उत्पन्न करेगा और <coughs> कुल मिला के यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव नगण्य हो जाएगा या कैंसिल हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने इस इलेक्ट्रॉन को एक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया, अब क्या होगा भाई? ये बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के बारे में आप सोचिए कि मान लेते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र जो है वो यहाँ से अंदर की दिशा में है, ठीक है। अब आ, नहीं, चुंबकीय क्षेत्र को हम लोगों ने ऊपर की दिशा में ले लिया। चलो ये चुंबकीय क्षेत्र, तो जैसे ही हम जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में आते हैं तो इस घूमते हुए इलेक्ट्रॉन के साथ में क्या होता है भाई? बल जो है, जो चुंबकीय बल होता है वो F होता है Q V B sine theta. अब जो है यहाँ पर जो है आप ध्यान देंगे कि यहाँ पर जो है जिस भी दिशा में वेग है, भाई ये तो आवेश है, इसको छोड़ दो। अब ये वेग जिस भी दिशा में है और चुंबकीय क्षेत्र, अगर ये दोनों एक दूसरे से लंबवत हैं, हम लोगों ने क्या माना कि वेग जो है वो किस प्लेन में जो है गति कर रहा है भाई, तो वेग जो है वो एक्स जेड प्लेन में जो है वेग का जो है गति है और वाई की दिशा में जो है यदि हमको चुंबकीय क्षेत्र दिखाई देता है तो अब आप देखेंगे कि ये जो वेग के हमेशा लंबवत होगा कौन, चुंबकीय क्षेत्र, और इसके कारण इस पर जब बल लगेगा तो कैसा लगेगा। आप देखिए कि इस बिंदु पर जो है जब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर पहुंचा हुआ है तो नहीं, हाँ, तो इलेक्ट्रॉन जो है इस दिशा में गति कर रहा है और यहाँ पहुंचा हुआ है, तो हमें विद्युत धारा की या आ, हाँ, विद्युत धारा की दिशा अंदर की ओर दिखाई दे रही है। अब ऐसे में जो है हम बाएं हाथ के नियम का उपयोग करेंगे और यहाँ ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और ये धारा की दिशा है, तो हमको बल की दिशा समझ में आएगी। धारा किधर है, अंदर की ओर है, और चुंबकीय क्षेत्र जो है किधर है, ऊपर की ओर है। तो जब हम ऐसे देखते हैं तो धारा अंदर की ओर और चुंबकीय क्षेत्र ऊपर की ओर, तो बल हमको इस दिशा में दिखाई देता है। किस दिशा में? ये हमको बल दिखाई देता है। और इस दिशा में बल होने के कारण अब जैसे ही बाहर से हम लोगों ने इस इलेक्ट्रॉन के आसपास चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया, तो वह बाहरी चुंबकीय क्षेत्र यदि दिशा के इस <coughs> विन्यास में हो तो यह त्रिज्या को कम करने का प्रयास करेगा। जैसे ही त्रिज्या कम होगी वैसे ही जो है इसका वेग बढ़ेगा और चुंबकीय क्षेत्र मतलब उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो है बदल जाएगी। इसके विपरीत जो है यदि इसके पास में दो इलेक्ट्रॉन होते तो उसी समय में एक दूसरा इलेक्ट्रॉन भी होता जहां पर धारा की दिशा ऐसी होती, और ऐसी स्थिति में फिर से जो है हम धारा जो है अब बाहर आ रही है और यहाँ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, तो यहाँ पर जो है आपको यहाँ देखिए आपको इलेक्ट्रॉन जो है <coughs> वो केंद्र की ओर आकर्षित होता हुआ नजर आ रहा है। यदि हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बदल दें, दोनों इलेक्ट्रॉन जो है विपरीत दिशाओं में जो है गति कर रहे हैं, तो उसमें से एक इलेक्ट्रॉन की जो है त्रिज्या को बल जो है कम करने का प्रयास करेगा और उसी समय में दूसरे इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या को बढ़ाने का प्रयास करेगा। मतलब एक में जो है हम अभिकेंद्रीय और दूसरे में अपकेंद्रीय बल को अनुभव करेंगे। और <coughs> और ऐसी स्थिति में जब हम जो है किसी ऐसे इलेक्ट्रॉन के या किसी ऐसे परमाणु के आसपास हों जिसमें इकलौता जो है एक इलेक्ट्रॉन हो किसी कक्षक में, तो ऐसी स्थिति में इसमें मूल रूप से चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होगा और जो कि बहुत ही नगण्य होता है। लेकिन हम जो है अगर किसी हीलियम जैसे परमाणु के पास पहुंच जाएं जिसके पास में दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो यहाँ पहले तो जो है जब ये बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में नहीं था तब इसमें जो है क्या हो रहा था कि मूल चुंबकीय रूप से ये दोनों एक दूसरे के प्रभाव को खत्म कर रहे थे। लेकिन जैसे ही बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में इसे रखा गया तो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में अब इसमें कुल मिला के चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होगा, क्योंकि इसमें से एक इलेक्ट्रॉन जो है चुंबकीय बल के कारण छोटी त्रिज्या में तेजी से गति करने लगेगा, जबकि दूसरा इलेक्ट्रॉन चुंबकीय बल के कारण, बाह्य चुंबकीय बल के कारण बड़ी त्रिज्या में थोड़े कम वेग से गति करने लगेगा। और इस प्रकार से जब ये बैलेंस बिगड़ता है तो इसमें कुल मिला के चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है जो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से विपरीत दिशा में होता है। और इस प्रकार से ये ऐसे पदार्थ जो कि जिसमें दो इलेक्ट्रॉन एक ही कक्षक में नजर आ रहे हैं वो चुंबक बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में जो है चुंबकशील होने लगते हैं। तो इस बेसिस में यानी कि इस जो है घटना को देखते हुए जो है हम लोगों ने चुंबकीय पदार्थों का क्लासिफिकेशन किया है। उस क्लासिफिकेशन को हम समझेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ में और मिलते हैं अगले वीडियो में।